RLP छोड़ कांग्रेस में शामिल होने और लोकसभा टिकट मिलने के बाद उम्मेदाराम बेनीवाल पहली बार रात 11 बजे बाड़मेर पहुंचे। आचार संहिता के कारण प्रस्तावित जनसभा का आयोजन नहीं कर धन्यवाद दिया। इससे पहले जोधपुर एयरपोर्ट पर कांग्रेस नेताओं ने बेनीवाल का जमकर स्वागत किया। वहीं जोधपुर से बाड़मेर वाहन रैली निकालकर पहुंचे। इस दौरान कांग्रेस नेताओं ने एकजुटता नजर आई। बेनीवाल ने मीडिया से बातचीत में निर्दलीय विधायक रविंद्र सिंह भाटी की प्रशंसा की। वहीं आरएलपी से गठबंधन होता है तो बाड़मेर ही नहीं पूरे प्रदेश में कांग्रेस को फायदा होगा। दरअसल रालोपा से कांग्रेस में शामिल हुए उम्मेदाराम बेनीवाल को कांग्रेस से लोकसभा का प्रत्याशी घोषित करने के बाद पहली बार शुक्रवार को बाड़मेर पहुंचे। इस दौरान कांग्रेस के कई दिग्गज नेता उनके साथ शामिल रहे। जोधपुर से बाड़मेर पहुंचने के दौरान जगह जगह बेनीवाल का स्वागत किया गया। रैली में बड़ी संख्या में वाहन शामिल हुए। बाड़मेर छह बजे पहुंचने का प्रस्तावित था, लेकिन रात को ग्यारह बजे कलेक्ट्रेट पहुंचे। यहां आचार संहिता के कारण सभा आयोजित नहीं की गई। उन्होंने सभी कार्यकर्ताओं को धन्यवाद दिया। कांग्रेस प्रत्याशी उम्मेदाराम बेनीवाल ने कहा कि कांग्रेस के आला कमान अगर आरएलपी से गठबंधन करते हैं तो बाड़मेर ही नहीं पूरे प्रदेश को इसका फायदा मिलेगा। एक और एक ग्यारह होते हैं, मिलकर लड़ने में सबको फायदा होगा। आरएलपी और कांग्रेस के गठबंधन की बात शुरू से चल रही थी। ये निर्णय लेने का अधिकार कांग्रेस पार्टी का है। मैंने मेरे कांग्रेस ज्वाइन करना मेरा निजी फैसला था। निर्दलीय विधायक रविंद्र सिंह भाटी की तारीफ उम्मेदाराम बेनीवाल ने शिव विधायक की तारीफ करते हुए कहा कि भाटी के जुझारू छात्र नेता हैं। विधानसभा चुनाव में खुद के दम पर चुनाव लड़ा और जीते, अच्छे लड़ाके और संघर्षशील हैं। लोकतंत्र के अंदर सभी को चुनाव लड़ने का अधिकार है। अगर चुनाव लड़ते हैं तो उनका स्वागत है और नहीं लड़ते हैं तो उनकी मर्जी।